यदि आप अब भी घर छोड़कर अपने गांव जाने के लिए सड़कों पर निकल रहे हैं तो सावधान हो जाइए, क्योंकि अब किसी को भी दूसरे राज्यों या जिलों में नहीं जाने दिया जाएगा। ये जानकारी देते हुए राज्य के एसईएस होम राजीव स्वरूप ने कहा है कि भारत सरकार के निर्देश पर राज्य की सभी सीमाएं सील कर दी गई हैं। अब ना तो कोई पड़ोसी राज्य से राजस्थान में आ सकता है और न ही कोई राजस्थान से पड़ोसी राज्य में जा सकता है। इसलिए जो जहां है वहीं रुके, अपना घर नहीं छोड़े, वरना आपको भी 14 दिनों के लिए कैंपों में रखा जाएगा। जो लोग घरों पर नहीं पहुंच सके हैं उन्हें कैंपों में ही रखा गया है। उन्होंने लोगों से अपील की है कि कृपया सड़कों पर नहीं निकले।
शाम को सूचित किया था कि भारत सरकार ने सख्त निर्देश दे दिए हैं कि ये जो लोग लेबर आदि सड़कों पे निकले हुए हैं और चल रहे हैं अपने अपने घर जाने के लिए अन्य राज्यों में या अन्य जिलों में, इसको हर स्थिति में रोका जाए। ये इसको समस्त राज्यों ने और राजस्थान ने भी पूर्ण तरह से प्रभावी कर दिया है। राजस्थान के जो बॉर्डर अन्य राज्यों से हैं जैसे यूपी, मध्य प्रदेश, गुजरात आदि, ये सील कर दिए गए हैं। किसी को भी राजस्थान से वहां पर एंटर नहीं करने दिया जा रहा है। जो लोग सड़क पे निकले थे उनको हमने अलग अलग कैंप में ले गए हैं और उसकी व्यवस्था की जा रही है। वहां वो 14 दिन निरुद्ध रहेंगे। मैं ये भी बता दूं, उनमें से कुछ जो हैं अब कह रहे हैं कि हमें वापस हमारे स्थान घर भेज दिया जाए जहां से हम निकले थे। वो दूर दराज के क्षेत्रों से निकले हुए हैं, जो अब संभव नहीं है। आज जिस प्रकार के निर्देश हैं भारत सरकार के, हम लोगों का मूवमेंट नहीं कर सकते। आप अगर अपने घर से निकल के कहीं जाने की कोशिश करोगे तो आप कहीं के नहीं रहोगे, क्योंकि आप अपना स्थान छोड़ के आ गए और अब आपको 14 दिन एक अन्य कैंप में बंद कर दिया जाए।